हेलो व्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग दुस्ता हैं विश्याल असब का स्वागत करता हूँ आप ही के चैनल में उमीद है आप लोग को वीडियो पसंद आ रही होंगी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बैल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको किसी ने शायद ही इस ट्रिक के बाइब भारे मं बताया होगा दोस्तों बहुत चोटी ट्रीक है लेकिन बहुत यूश्फुल है ये ट्रिक के बारे मं तो आपको अगर ये ट्रिक पसंद आती तो उसके लिए आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब किईजीगा और कि WhatsApp पे status का फीचर होता है, यहां पर जा कि आप status किसी का भी check कर सकते हैं, ओके दोस्तों, अब दोस्तों क्या होता है, status running mode पर होता है, यानि कि देख सकते हैं, यहां पर circle circle आ रहा है, ओके दोस्तों, यानि कि एक status पे click करने के बाद, वो एक time पर खड़ा नहीं रहता, वो कुछ 30 seconds, maximum 30 seconds limit होती है, minimum कितनी भी हो सकती है, ओके दोस्तों, zero से लेके 30 seconds इसकी overall limit होती है, वो expire हो जाता एक time के बाद, लेकिन अगर आपको यह status hold करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, इस पे hold करके रखना होता है, इस तरीके से, मैंने hold कर दिया, अब यह इस तरीके से चलता रहेगा, ओके दोस्तों, आप चाहते हैं, कि आपको इस पे hold ना करना पड़े, इसके लिए आपको क्या करना होगा, मैं आपको बताता हूं दोस्तो इसके लिए आपको सिर्फ इस पे अपने थिरी फिंगर्स लेके एक नहीं दोने तीन फिंगर के साथ ही किलिक करना है अब देखी मैं इसे छोड़ देता हूं और थिरी फिंगर्स है मैंने इस तरीकी से इस पर किलिक कर दिया अब यह रुग ग चाहिए और यह इस तरीके से रुख जाएगा बहुत अमेजिंग ट्रेक है यह शायद आपको किसी नहीं बताई हो ओकि दोस्तो तो इस तरीके से आप दुबारा इसे रनिंग मोड पर कर सकते हैं और आप इसका स्क्रीन शॉट भी एजिली ले सकते हैं ओकि दोस्तो तो देखा यह बहुत अमेजिंग टिक है और बहुत अच्छी टिप्स है तो यूज़ करके देखेगा ओकि दोस्तो इससे आपको स्क्रीन शॉट लेने में भी दिक्कत नहीं हुई क्योंकि दोस्तो एक तरीके से इसको होल्ड करके रखना और वाटसेप की जितने भी स्टेटास होते हैं इनका स्क्रीन शॉट लेना मुश्किल हो जाता है लेकिन आप अगर थ्री अपनी फिंग को दबाना ना भूले मिरेंगे बहुत जल नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए दोस्तों